प्रतीक्षा की जा रही थी वो भर्ती भी खोल दी गई है और अब बहुत अट्रैक्टिव पैकेजेस वगैरह मंथली दिए जाने की बात कर रही है। कस्टमाइज्ड पैकेज मिलेंगे अब सैनिकों को, अग्निवीरों को।
धन्यवाद ब्रजेश जी। पहली बात तो आपने बेरोजगारी के मुद्दे को सदैव प्रमुखता से उठाया है, इसके लिए हम सभी आभार व्यक्त करते हैं। दूसरी बात यह है कि आज जैसा कि मीडिया चैनल्स के माध्यम से और प्रधानमंत्री के Twitter हैंडल के माध्यम से, पीएमओ के माध्यम से व विभिन्न माध्यमों से ये पता चला कि अग्निवीर और अग्नि परीक्षा के नाम से जो ये सिस्टम नया क्रिएट किया जा रहा है, एक नया फार्मूला लगाया जा रहा है, जिसमें प्रथम दृष्टया हमने इस चीज़ को पाया है कि साढ़े सत्रह से लेकर के इक्कीस साल तक के जो रिक्रूट्स हैं वो भर्ती होंगे, उनका टेन्योर चार साल होगा। अभी हमारे रक्षा विशेषज्ञ जी अजय अजय चतुर्वेदी जी ने बहुत अच्छी बात कही कि जो सेना में भर्ती होता है वो निश्चित तौर पर अपने जज्बे के कारण भर्ती होता है, उसे पैसे का लालच नहीं होता। मैं ये बात व्यक्तिगत तौर पे मानता भी हूँ कि और पूरा देश मानता है, सेना में जाने वाला प्रत्येक व्यक्ति अपने जज्बे और शौर्य के लिए ही जाना जाता है। लेकिन हमारे देश के भी कुछ नैतिक दायित्व हैं, हमारी सरकारों के भी कुछ नैतिक दायित्व हैं। जो जज्बा देश बॉर्डर पे जाकर के सैनिक अपना जिस जज्बे से हम लोगों की रक्षा करता है, विभिन्न मसलों पर वो सामने खड़ा रहता है, फ्रंट लीड करता है, उसके लिए देश का दायित्व तो चार साल ही रहता है। और जैसा कि हम उस योजना में देख पा रहे हैं, हम तो कहते हैं कि ये चीज़ें अगर क्रियान्वित होती हैं बहुत अच्छी तरीके से, क्योंकि किसी भी योजना को लागू होने में और उनमें जो भी कमियां रहती हैं अगर उन चीज़ों को एक्सेप्ट किया जाएगा तो चीज़ें बहुत अच्छी हो सकती हैं। अगर देखा जाए चार साल, मैं तो देखता हूँ कि मेरे ही बहुत से मित्र हैं जो सत्रह साल की एज में जॉब में सेलेक्टेड हो गए थे, आज पाँच पाँच छः छः साल जॉब कर रहे हैं और फिर भी मैं देखता हूँ कि वो नाइजीरिया ट्रेनिंग के लिए जा रहे हैं, कहीं कोरिया ट्रेनिंग के लिए जा रहे हैं। मतलब वो लोग तो छः छः पाँच पाँच साल वो सब ट्रेनिंग ही किया करते हैं। अगर चार साल में या सात हफ्तों में या छः महीने में ज़्यादा से ज़्यादा उनको ट्रेनिंग दे करके चार साल की जॉब दे करके उनको हटा दिया जाएगा। और दूसरी बात उसमें ये स्पष्ट तौर पे साफ आ रही थी कि 25% रिक्रूट्स ऐसे होंगे जो बहुत ही सक्षम होंगे, उनको रखा जाएगा। तो मैं ये चीज़ जानना चाहता हूँ, इस पर भी प्रश्न चिन्ह लगता है, क्या जो 25% सक्षम होंगे और 75% हम अक्षमता के साथ काम करेंगे क्या? क्या हमारी सेना को 75% असक्षम सैनिक चलाएंगे? हम नहीं मान सकते ऐसी बात को। दूसरी बात ये रही कि ब्रजेश जी, हम लोग निरंतर आपके ही चैनल के माध्यम से, एक मुझे याद है कि मैं एक दिन बैठा हुआ था और वो दौर याद है मुझे जब संविदा भर्ती की बात आई थी और संविदा भर्ती की बात पर मैंने आपके साथ ही डिबेट की थी और हम सभी ने बहिष्कार उस संविदा भर्ती का किया था। जहां तक मुझे इन प्रावधानों से प्रतीत होता है कि पहली बात तो सरकारों ने जिस मॉडल की बात की कि सात आठ देशों के मतलब डिफेंस सिस्टम को देखा गया, उसके बाद ये निर्णय लिया गया है, तो उसमें एक इजराइल भी देश शायद शामिल है। और मैं मानता हूं कि जिन देशों को देखा गया उनमें हर व्यक्ति के लिए डिफेंस जो ड्यूटी है वो अनिवार्य है, मतलब सैन्य सेवा अनिवार्य है। तो कहीं ना कहीं हम ये चीज़ भी कह सकते हैं, अगर सरकार को इस प्रकार की चीज़ें लगती हैं कि जो हमारे 75% जो भाई होंगे वो चार साल के बाद निकल करके जाएंगे, वो सक्षम हो जाएंगे, जब भी इमरजेंसी पड़ेगी तो वो उनको फिर से बुलाया जा सकेगा, तो हम ये चीज़ निश्चित मानते हैं। तो सरकार को ये रूल लेकर के पार्लियामेंट में आना चाहिए कि जो हर देश का प्रत्येक नागरिक है उसके लिए सैन्य सेवा अनिवार्य है, उसके लिए सैन्य सेवा अनिवार्य का रूल लेकर के आना चाहिए। दूसरी बात ये रही कि चार साल को निकालने के बाद में उनके पैकेज 11 लाख 12 लाख जो कुछ भी उनको दे दिया जाएगा, उनको कोई भी तो सुविधाएं नहीं दी जाएंगी। मैं मानता हूं कि हर कोई जज्बे के लिए जाता है, लेकिन उसकी मूलभूत आवश्यकताएं तो होती हैं ना। अगर सत्रह सत्रह
एक प्रमाण पत्र मिलेगा, उसको लगा के अपना नौकरी के लिए अप्लाई करो,
सर नौकरी के लिए किस, अभी जैसे मैं एक बात सुन रहा था कि किसी विशेषज्ञ ने कही थी कि वो दूसरे सेक्टर में जाएंगे और अगर वो चार साल साढ़े सत्रह साल की एज में, और अगर वो चार साल साढ़े सत्रह साल की एज में हाई स्कूल और इंटर पास जो बच्चा है वो छः महीना ट्रेनिंग करेगा, साढ़े तीन साल जॉब करेगा या चार साल वो जॉब करेगा, तो वो कैसे पढ़ गए पढ़ पाएगा? मुझे तो नहीं लगता, मुझे मुझे तो नहीं लगता कि अगर अगर उसको पढ़ाई करना हो तो वो जॉब, आपने बिल्कुल सही बात कही थी कि एक बार तो रिटायर होने के बाद में लिख लेते हैं कि एक्स फौजी हैं, एक्स लेखपाल हैं, ठीक है।
लौट के आके फिर पढ़ाई कर लेना। नहीं, अब नहीं लिख सकते आप
दूसरी बात है कि वो लिखेंगे क्या कि हम एक्स फौजी हैं कि हम क्या हैं।
एक्स अग्निवीर।
मैं देश के गौरव को सम्मान करता हूं, मैं देश की आर्मी को सम्मान,
लेकिन सुनो, अग्निवीर उनको कहलाएंगे जो 25% रिक्रूट होकर रेगुलर में जाएंगे, ये वाले अग्निवीर नहीं कहलाएंगे।
अच्छा वो उनको, हाँ तो सर दूसरी बात ये रही कि मैं इस चीज़ को भी इंडिकेट करना चाहता हूँ कि जैसे संविदा भर्ती का हम सभी ने विरोध किया था, एक प्रकार की संविदा भी भर्ती हो जाएगी। चार, जैसे केंद्र सरकार है, आज बोला गया कि 10 लाख नौकरी वाला, यही केंद्र सरकार है सर, विभिन्न केंद्र सरकार के विभाग हैं।
Thank you जी।
आज साढ़े तीन चार साल से ऊपर हो गया, जिन बच्चों के लिए जॉब ही नहीं आई डिफेंस में, अगर वो 21 साल की साढ़े सत्रह से 21 लेंगे तो उनका क्या होगा?
अब 21 के ऊपर वाले देखो अप्लाई नहीं कर सकते, ये बात अब क्लियर है।
तो सर ये चीज तो है ना कि सर जो
आप 21 के ऊपर के हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, now it's clear.
सर तो जो तीन सर जो सर जो तीन साल जो लोग तीन साढ़े चार साल से।
और कोई डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं है, आप अग्निवीर के माध्यम से एंट्री है, now it's clear. बहनों भाइयों, धन्यवाद आपका तिवारी जी, बहुत शुक्रिया।